हेलो दोस्तों, नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं, अगर हम म्यूचुअल फंड में या फिर अपनी एसआईपी शुरू करते हैं तो जो लॉस होने के जो चांसेस हैं वो कितने हैं और किस तरीके से एक्चुअली में हमें लॉस होता है और उस लॉस से हम किस तरीके से बच सकते हैं। तो चलिए video शुरू करते हैं। अगर दोस्तों, अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और आप video को प्लीज़ लाइक ज़रूर कर दें। तो चलिए सबसे पहले मैं यहाँ पर गूगल सर्च बार में लिखता हूँ ई टी मनी एंड ठीक है, इस पर मैं सिंपली क्लिक कर देता हूँ। आपके सामने अगर आप यहाँ पर लिखेंगे ई टी मनी तो आपके सामने ये वाली वेबसाइट आ जाएगी, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं सिंपली क्लिक करता हूँ तो ऊपर में आपको यहाँ पर ये देखने को मिल रहा है थ्री डॉट यानी कि थ्री लाइन, ठीक है। मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। उसके बाद में मैं यहाँ पर ऊपर की तरफ इसे स्क्रॉल करते जाऊंगा और यहाँ पर हमें मिल जाएगा कैलकुलेटर का ऑप्शन, ठीक है, जैसे कि आप ये देख पा रहे हैं, ठीक है। मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही क्लिक करता हूँ तो यहाँ पर हमें देखने को मिल जाता है एसआईपी, जैसे कि ये देख पा रहे हैं, ठीक है। तो चलिए मैं इस पर सिंपली क्लिक कर देता हूँ एसआईपी पर। अब जैसे ही मैं एसआईपी पर सिंपली क्लिक करता हूं तो आप यहां पर देख सकते हैं योर एसआईपी इन्वेस्टमेंट, ठीक है। तो इन्वेस्टमेंट इसमें अगर आप पाँच हजार रुपए करते हैं, ठीक है, और यहाँ पर आपकी जो एसआईपी है वो चलती है पाँच साल तक, ठीक है। तो इसमें कुछ ऐसा होता है, अगर आप म्यूचुअल फंड से ही चाहे एसआईपी से ही, अगर आप इसमें कम समय के लिए करेंगे, जैसे कि आठ नौ मंथ के लिए या फिर एक साल से कम के लिए, तो आपको यहाँ पर जो आप इसमें पैसे को इन्वेस्ट करेंगे वो भी पैसा आपको पूरा मिलना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाएगा। क्यों? इसकी वजह क्या है, जैसे कि अगर आप एक साल से पहले पैसे को विड्रॉल करते हैं तो आपको लॉन्ग की जगह short term capital gain tax pay करना पड़ता है, जो कि आपको बीस परसेंट देना पड़ता है। इसी के साथ में म्यूचुअल फंड कौन सा है, उसके ऊपर एग्जिट लोड कितना है, यानी कि कितने समय के लिए, अगर आप कितने समय के बाद निकालते हैं तब आपको एग्जिट लोड नहीं लगेगा, और आप कितने समय से पहले पैसे को निकालते हैं तो आपको एग्जिट लोड लग जाएगा। तो ज़्यादातर मैंने देखा है वो एक साल के लिए होता है। अगर आप एक साल से पहले पैसे को विड्रॉल कर रहे हैं तो एक परसेंट आपको ये लगेगा, इसी के साथ में आपका बीस परसेंट वो, ठीक है, तो ये टैक्स हो जाता है इक्कीस परसेंट। तो इस तरीके से अगर आप कम समय के लिए कर रहे हैं अपना इन्वेस्टमेंट म्यूचुअल फंड सही चाहे एसआईपी, तो आपको इस तरीके से आपको टैक्स पे करना पड़ता है, और ऐसे में आपको ना तो किसी भी प्रकार की छूट होती है। जैसे कि जो भी आप पैसा इन्वेस्टमेंट करते हैं उस पर भी आपको टैक्स पे करना पड़ता है। इसी के साथ में अब आपको जो भी प्रॉफिट होगा यानी कि एक साल से भीतर भीतर उस पर भी आपको टैक्स पे करना पड़ता है। तो जो आप उसमें पैसे को इन्वेस्ट करते हैं वही पैसा मिलना ही आपको काफ़ी ज़्यादा मुश्किल हो जाता है, ठीक है। तो ऐसे में जो लॉस है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक बढ़ जाते हैं इस वजह से, यानी कि कम समय में पैसा इन्वेस्ट करना और निकालने के लेकर, ठीक है। इसी के साथ में दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि आखिर आपने एनएवी कितनी महँगी खरीदी है, उसके बाद में वो एनएवी है वो डाउन हो गई है, तब आपको यहाँ पर और भी ज़्यादा नुकसान झेलना पड़ सकता है। तीसरा कारण है, अगर आप जानते हैं जो भी आपने म्यूचुअल फंड में पैसे को इन्वेस्ट कर रखा है वो म्यूचुअल फंड मैनेजर है वो आपके पैसे को कहाँ कहाँ इन्वेस्ट कर रहा है, ठीक है। जैसे कि कंपनी है बहुत सारी, ठीक है, तो उन कंपनियों में पैसे को इन्वेस्ट कर रहा है। और ऐसे में जैसे कि आप जानते हैं कोविड 19 में जब लॉकडाउन लगा था तो कंपनियाँ सारी बंद थी, ठीक है। तो कंपनियाँ जब सारी बंद थी तो वहाँ पर ना तो कोई व्यक्ति आ सकता था एक ठिया से दूसरी जगह और ना जा सकता था, ठीक है। तो ऐसे में था कि कंपनियाँ बंद थी तो सारी कंपनियों के जो शेयर प्राइस थे वो भी यहाँ पर डाउन हो गए थे। तो जो अगर ऐसे में उन कंपनियों में आपको जो पैसा लगा हुआ है तो वहाँ पर जो डूबने के चांसेस हैं वो बहुत हो जाते हैं। पर ऐसा होता नहीं है। होता कब है, जैसे कि कोविड 19 लगी थी तो भाई पता नहीं वो कैसे ना कैसे लग गया था, पूरा भारत ही लॉकडाउन हो गया था, ठीक है। तो ऐसा दोबारा नहीं होगा, ठीक है। तो ऐसे में यही होता है, ठीक है। उसके बाद में हम मान लेते हैं अगर हमें 12% यहाँ पर मिलता है रिटर्न, ठीक है। हालाँकि यहाँ पर रिटर्न तो अधिक मिलता होगा, जैसे कि मैंने यहाँ पर कर दिया सोलह परसेंट, ठीक है, और उसके बाद में आ जाता है तेईस परसेंट। अगर आप सही म्यूचुअल फंड में पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आपको तेईस परसेंट तो कम में कम मिलना ही है, ठीक है। हालाँकि मैंने इस पर पहले ही वीडियो बना दी है कि आखिर कौन-कौन से म्यूचुअल फंड सही हैं जो आपको अधिक रिटर्न दे सकते हैं, जो कि मैंने आपको बताया था पिछले म्यूचुअल फंड में वीडियो जब मैंने बनाई थी तो उसमें मैंने आपको दिखाया था कि बयालीस परसेंट का यहाँ पर रिटर्न मुझे मिला हुआ है, ठीक है, एक साल के लिए। और आपको उसमें मैंने पूरी तरीके से भी समझाया था कि एक साल के बाद ही आपको पैसे को विड्रॉल करना है ताकि आपको long time capital gain tax pay करना पड़े। थोड़े थोड़े करके इन्वेस्टमेंट करेंगे वो आपकी हो जाएगी तीन लाख, और इसी के साथ में जो आपका प्रॉफिट होगा, यानी कि जो आप इसमें तीन लाख रुपए जमा करेंगे उसके ऊपर जो प्रॉफिट होगा वो होगा टू पॉइंट सतहत्तर। तो टोटल जो आपकी वैल्यू होगी पैसे की वो होगी पांच लाख सतहत्तर हजार, ठीक है, पांच साल में। तो इतना आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। इसी के साथ में जब भी आप म्यूचुअल फंड में या फिर S I P, S I P में अगर आप पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो आप पैसे को यानी कि अपने पैसे को निकालना चाहते हैं तो आप क्या करें, एक साल पहले ही अपनी एस I P को रोक दें ताकि जो भी आपका पैसा है उस पर आपको लॉन्ग टाइम कैपिटल गेन ही टैक्स पे करना पड़े, शॉर्ट टाइम पे करना ना पड़े, तब आपको यहाँ पर अधिक प्रॉफिट हो जाएगा। और उसके बाद में चलिए हम यहाँ पर फिर से सिंपली क्लिक करते हैं और हम ऊपर की तरफ स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पर मिल जाएगा हमें कैलकुलेटर, फिर उसके बाद में म्यूचुअल फंड।
अब म्यूचुअल फंड में जैसे कि अगर आप म्यूचुअल फंड यानी कि लमसम अमाउंट जिसे हम बोलते हैं, यानी कि एक ही बार में पैसे को इन्वेस्ट कर देना, आप एक ही बार में पैसे को इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आप लमसम अमाउंट के थ्रू आप इसमें म्यूचुअल फंड में पैसे को इन्वेस्ट कर सकते हैं। और ये ऑप्शन सबसे अच्छा भी लगता है, अगर आपके पास पैसा है तब ठीक है, और आपके पास मंथली के हिसाब से थोड़े थोड़े पे करना चाहते हैं तो आप वो भी कर सकते हैं। यहाँ पर मिल जाता है जैसे कि I want to invest lump sum of, ठीक है, यानी कि अगर आप पाँच हजार रुपये आप पे करते हैं तो वही आ जाता है इसमें पाँच ईयर के लिए, ठीक है। तो ये पैसा है कि आप एक साल के बाद निकाल सकते हैं और आपको अधिक प्रॉफिट देखने को मिल जाएगा तब, ठीक है। एग्जाम्पल के तौर पर हम मान लेते हैं अगर हमें जो रिटर्न है, जैसे कि मुझे अभी जो मैंने म्यूचुअल फंड में अपना पैसा इन्वेस्ट किया था उसमें मुझे मिला था बयालीस परसेंट, ठीक है, जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, ठीक है। और इसका मैं आपको लाइव डेमो भी दिखाऊंगा कि आखिर मुझे किस तरीके से बयालीस परसेंट मिला है, ठीक है। अगर आप आज से पहले पाँच हजार रुपए अगर आप इस म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट किए हुए होते तो आज की जो डेट में आपके पैसों की वैल्यू होती उन पाँच हजार की वो होती यहाँ पर उनतीस हजार बहत्तर रुपए, ठीक है, इतने आपकी इस पैसे की वैल्यू होती। तो मैंने आपको इसमें बता दिया है, अगर आप म्यूचुअल फंड या फिर एसआईपी की तरफ अपने पैसे को निवेश कर रहे हैं, ठीक है, तो आप लंबे समय के लिए करें, आप इसमें कम समय के लिए ना करें, तभी आपको इसमें अधिक प्रॉफिट देखने को मिलेगा। और इसी के साथ में आप रेगुलर के थ्रू ना करें, डायरेक्ट के थ्रू करें तो आपको और भी इसमें अधिक प्रॉफिट देखने को मिलेगा। तो इस video में सिर्फ आपको इतना ही बता सकता हूं कि आप रेगुलर के थ्रू ना जाएं, जब भी पैसे को इन्वेस्ट करें तो आप यहां पर डायरेक्ट के थ्रू करें। इसी के साथ में आप ये देख लें कि आखिर कौन सा म्यूचुअल फंड है, एग्जिट लोड कितना है, अगर हम पैसे को पहले विड्रॉल करते हैं कितने से कितने समय के लिए तो हम पे एग्जिट लोड कितना लगेगा, ठीक है। तो ये सारी जानकारी आपको पता होनी ही चाहिए और ये जानकारी मैंने आपको इस video में बता दी है। और इसी के साथ में अधिक जानकारी के लिए आपको स्क्रीन पर वो video देखने को मिल रही है, इस video पर सिंपली क्लिक कर कर आप इस video को देख सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करता हूँ video आपको अच्छी लगी हो, video अच्छी लगी video को लाइक करें, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट video में।